महाराज बिक्रामादित्य मैंने सुना है कि आप बहुत बिद्वान और बुध्धिमान है लेकिन आप चूप चाप मुझे बुध्धो जैसा कंधे पर लाद कर ले जा रहे है मैं आपको एक कहाने सुनाना चाहता हूँ आनी सुनते सुनते पत भी कड जाएगा और पत का कस्ट भी पता नहीं चलेगा और कहानी के आंत में एक प्रशन करूंगा अगर आप प्रशन के उत्तर जानते हुए आप चूप चाप रहे तो आपके सर का टुकरा टुकरा हो जाएगा अगर आप सही उत्तर दिये तो फिर में वाफिस उसी पेड़ पर चला जाओंगा अब मैं अपनी कहानी सुरू करता हूँ सुनिये महराज बहुत सदियों पहले जंदनपूर नम का एक रज्ज था उस रज्जे का राजा था चित्रभानू उसके रज्जे सासन में प्रजा बहुत सुखी थे इसलिए नगर बासी बहुत निश्चिंट रहते थे लेकिन उन लोगों पर एक बहुत बड़ा समस्य था और एक दिन रहम की ये महाराद मेरे पूरा जिन्दगी का कमया है रहम रहम और मैं करूंगा रहम किसे कहते हैं ये मैं नहीं जानता हूँ नहीं ये नहीं है युवरास दे दिजिए चलहट नहीं इसा मत करो सच में क्या नसित है हम लोगों का इतने अच्छे राजा का ऐसा लड़का अगर ये राजा बनेगा तो हमरा क्या होगा महा मंत्री क्या होगा इस अच्छे का इवराज को लेकर बहुत चिंता है मेरा उमर ढल चुका है उसे रज्जे संभालना चाहिए जी महाराज चामता हूँ मन पर मत लिजिएका महाराज एक बात कहो बोलो महा मंत्री निश्चिंत होकर बोलो महाराज इवराज को रज्जे भर मत सो पिएगा अभी महाराज प्रजा इवराज को पसंद नहीं करते हैं महाराज उनके अत्याचार डर से सरपरिसान है मैं चानता हूँ महामंत्री मैं चानता हूँ लेकिन क्या में करूँ समझ में नहीं आ रहा है महाराज क्या हुआ है पहरी इवराज आये है बेजो जैसी अग्या प्रनम पितस्री, क्या हुआ है, किसलिए आये हो तुम, पितस्री कल सुबह मैं सिकार पे जाऊंगा, इसलिए अनमतिले ने आया, क्या जरूरत है, जाओ, जल्द वपिसाना, देवराग आपके चाने के तैयारी कर देता हूं, मैं पहारी कोई है, रहेने दो, इसके कोई जरू नहीं है यह क्या नहीं नहीं मिल गया में जाना है पनीन को साथ में कमें दासधा सी पहरी में छोग wichtiger पर होतुम है मंутरी के बाते मानो कुछ हत राज नहीं लेकिन तुम्हें कर दोंगे यह इंप्वत दोलिया पहडियों के बीच में शिकर करना मुझे पसंद नहीं है मैं अकेला ही जाओंगा इवराज सुनिये इवराज सुनिये रहने दिचिये अकेला जाओ तुम लेकिन ये ध्यन रखना तेरा गमट तेरा रास्ते में ना आए चलता हूं मैं खाली हाथ जाओंगा चत्रिये बीर होकर खाली हाथ नहीं नहीं कभी नहीं थोरा घूम कर देखता हूं अगर कोई जानेबर मिल जाए तो वाह बहुत सुन्दर है ये चेडिया ये ये नहीं मत मरो उसे कौन है कौन है अब उसे तुम मत मरो चले जाए चले जाए यहां से मुझे मत रुको मेरा बात सुन्द ये महपाप है मैं चत्रिये बीर हूं शिकर कर ना हमारा धरम है जाओ यहां से जाओ सुनो सुनो मनो मेरा बात इतनी बड़ी हिम्मत, तुम मेरे बातुर का उलंगन किये, मैं तुम्हें अभी सिरब देता हूँ, अभी तुम जंगली बंदर बन जाओगे, यदि कभी तुम्हें सच्चा बैकते मिले, और वो तुम्हारा अपरातमाप करे तो तब तुम मुक्त हो जाओगे, और ना तुम जिन्दी की बार, ऐसे ही जंगली बंदर बंद कर जंगल में गुमते रहोगे, ना जाने कहा है वो, कितना समझाया मैं उसे, अकले मत जा, लेकिन बात नहीं सुनता, अब चितना मत किजिए महराज, इवराज वापिस आजाएंगे, सुने हो तुम, इवराज मेरी गया से वापिस नहीं आये है, पता नहीं क्या हुआ है, क्या वात है, जाने तो, छुटकारा मिला, सभी तो बहुत खूस हो गए, लेकिन मुसीबत में परा तो वो, हाँ, जगू, सुन, ये तो बहुत बड़ी मुसीबत आ गया है, मुसीबत, कैसी मुसीबत, चलो, अच्छा हुआ है, चोड़ी नहीं करेंगे, पूरा दिन, जो मेहनत से काम करूँगा, वो ही खा के अराम से सोऊँगा, आभी सोने दे, रिसन मत कर, क्या, क्या, हम लोग मेहनत करके खाएंगे, फीड से तू, सो गया, गुरुदेब के बाते भूल गया, कैसी बात, ओ, गुरुदेब बोले थे, ठांड के मसम में, जब रात में सब सो जाए, तब चोड़ी करना, चोड़ी, हाँ, दिन रात राजा के पहरी रहते हैं, अगर पकड़ा गए तुमारे जाएंगे, जान से, ओ, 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 इतना डरता क्यों है तू, तू फिर से सो रहा है, उठ, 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 ओ, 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 वए, बात, कितना परेशन करता है तो मुझे, जलना, दोनों हाथ खुजला रहा है, कितना दिन हाथ साब नहीं किया हो, बता, सुनना, उठकर बैट, कि हुन हमuerdoनों बैठकर कुछ सो्चते हैं ओफ मुझे सूने नहीं दिया तुं बोल कै बोल रहा है मुझे भोखलागा है हाह थू स्रिक खा और सो खाली पेट दिमक काम नहीं कर्ता है पहले कुछ खा लेता हूँ उफ पुरा दीन खाना खाना और खाना मैं कितना दिन से भूखा हूँ जंगल जंगल घूम कर और कितना दिन तक फल खाके रहूँगा चावल खाने का मन कर रहा है जाओं जाओं जाकर एक बर देखता हूँ अगर कुछ खाने को मिल जाए तो बंदार बंदार बचाओ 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 डरपक कही का? जरूरी से भूक लगा होगा ये ले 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 खा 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 पेट भर के खा एक बात कहूं तुझे अगर इस बंदार को अगर हम लोग काम में सामी कर ले तो वाँ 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 ठीक कह रहा है तू, कर लेंगे इसे हम, अपने कम में सामी, अब हमारी समस्या मेट जाएगी, मेरी बात सून, कल से हम लोग पूरे सहर में इसे लेकर खेल दिखाएंगे, सब हम लोगों को सोचेंगे की, हम लोग खेल दिखाने वाले हैं, खेल दिखाने के बाद, रात के अंधिरे में, हम लोग इसे चोरी करवाएंगे, किसी को पता भी नहीं चलेगा, हम लोग खार में रहेंगे, और ये बंदर रायाओं के घर जाकर, सून, सून, अब उसे बांध कर रख, फिर कल सुभा से काम सुग हो जाएगा, ये तो वहाँ अच्छा होगा, आप हमें खाने के तालस में, कहीं नहीं जाना होगा, रोज पे दुहर खाना खाएंगे, देख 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 आइए, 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 आइए बहुत चुन्दर है बहुत चुन्दर है प्रहरी इन खेल वाले को घर पे लेके आईएगा हम ना रोज अपने घर पे खेल देखेंगे ठीक है ठीक है अई सुनो कितना बरा महल है यह किसका है यह सिनवत का महल कितना सुन्दर है हाँ तुम लोग खेल दिखाते हो हाँ हम लोग खेल दिखाते हैं सुनो मेरे बेटे को तुम लोगों का खेल बहुत पसंद आया है इसलिए रोज सुबह आना खेल दिखाने समझे जी हम लोग जरूर रहेंगे आप हम लोग जाए क्या बोल रहा है तु सिना पती के घर चोड़ी करेगा नहीं नहीं हम लोग क्यू पक्राएंगे चोड़ी करेंगे तभी न पक्राएंगे हम चोड़ी नहीं करेंगे क्या बोल गया तु चोड़ी करेगा बंदार और हम लोग मला माल हो जाएंगे क्या हुँँ शर दो हुँँ सिनापती का घर पुरा साप कर दिया ये बंदर बंदर कमल कर दिया है ये बंदर बहुत कमल का है दीमाग हो तो ऐसा महराज महराज कजब हो गया है महराज क्या हुआ है सिनापती अब इस अवस्ता मेरा सवा में इसके अलबा और कुछ नहीं है मेरे पास महराज क्या सब सब चोड़ी हो गया महरा सब चोड़ी हो गया मेरा कुछ नहीं है सब ले गया सब ले गया हां चोड़ी मेरे रच्चे में चोड़ी महमंत्री अभी जाके पता लगाओ इतना बड़ा हिंबत किसका है मेरे रच्चे में चोड़ी मंदिर के अंदर खहना देख रहा है कैसे चमक रहा है साच बोल रहा है तु आख घिल मिला जा रहा है माते का मुकठ देख रहा है क्यों रहा है मैं जो सोच रहा हूं वो तू ही सोच रहा है क्या हूं यह भी कोई कहने की बात है तो आज रात में ही क्या है सावास सावास अब कोई चिंता नहीं है अब इस गहने को बेच कर जो पैसे मिलेंगे उन पैसे उसे पुरा जिंदेगी चल जाएगा चल अब जाके सो जाते हैं कल सुबस बस मेर के दुखन जाना होगा उसके बाद इस राज्य को छोड़ कर कहीं ओवर चले जाएंगे हम लोगी इस अब जो जाते हैं चल चल जी चल जी चल क्या है दिखाओ जांदी तो क्या लायर हो तुम लोग ये लीजी ये लीजी हाँ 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 जिन्देगी में देखे हो इतना गहना की थ्मास वजण हुआ तुलको बताओ जल्दी जल्दी बताओ आहाहाँ आभी आभी तोलता हूँ लेकिन इतना नागद नहीं दे सकता इतना पैसा अभी मेरे पास नहीं है। तो रहने दो हम लोग जा रहे हैं रुक जाओ, कहा जा रहे हो, ज़रा रुक जाओ, मैं अभी खर से लाता ही, कहें मत जाना। ठीक है, जल्दी आना, तेर मत करना। अभी अभी आ रहा हूं तुम सुनो, इन लोगों को बातों में फ़सा के रखो, जाने मते देना मिस्चंत रहिए आप महराज, सुनार जी आए हैं आपसे मिलने, एक ज़रूरी काम है उन्हें इस समय? ठीक है अंदर देश्टो प्रणाम महराज क्या हूँ आपको? बोलिए देखिए महराज, इसे हर को आप पहचन पा रहे हैं की नहीं? हाँ? ये हर? इसे तुमें अपने यूवराज के जनम दिन पर किशन जी के गले में पहन आया था लेकिन ये अपके पास कैसे आया? महराज, महराज अनार्थ हो गया, महराज अनार्थ हो गया क्या हुआ है पुजरी? महराज, स्री कृष्णे के मुर्ती से सारे गहने लोट गए महराज अब समझे महराज पहरी, इधर आओ महराज, मैं खूद जाओंगा उन चोड़ों को पकड़ने चलो मेरे साथ हम पकड़ा गए हैं बचाओ, हमें छोड़ों को आरा इसा नहीं करेंगे छोड़ों हमें चल, चल, छोड़ी करता है, चल, चल सार्जा के पास आपती के घर चोरी कियो हो, मंदिर से गहना चोरी कियो हो अब दोवारा नहीं करेंगे महराज कोई मा भी नहीं पहरी, इन्हें अभी काल कोठरी में ले जाकर इन दोनों को बंद कर दो जाओ, और इस बंदर को भी ले जाओ नहीं, उसे बागी चे में छोड़ दो, देखना, उसके खाने पिन में कोई तकलिफ ही ना हो अज मेरा अभी सरफ मुक्त हो गया पिता जी करूंगा, अब किसी पे अत्या नहीं करूंगा, ये बहत्या नहीं करूंगा, माफ कर दीजिये तितस्री जैसे दोनों चोड़ों को काल कोठ्री की सजा मिली, वैसे ही वराज को राजा सजा क्यों नहीं दिये है, पुलिये महराज बेताल, महराज जिस बख्री दोनों चोड़ों को सजा दिये थे, उससे पत ये वराज एक बंदर की रूप में था, दोनों चोर उस बंदर से चोड़ी करवा रहे थे, महराज सोचे, कोई भी चीब बेना कर्ष्ट के चोड़ी नहीं करेगा, इसलिए उसे माफ़ कर दिये, अई सरब से मुक्त होकर इवराज अपने रूप में आ गए, इसलिए इवराज का कोई कल्दी नहीं था, महराज जो किये है, सही किये है, इसलिए अब मैं चला, अब मैं चला, अब मैं चला महराज, अब मैं